खम्बा घनी Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सबको पता है गोगा नवमी है, आप सबने अपने अपने घर में पूजा तो की होगी। जाहर वीर गोगा जी जो हमारे पंचपीर लोक देवता में से आते हैं, तो आज से अच्छा दिन हो नहीं सकता जब हम गोगा जी के बारे में जाने। और पंचपीर लोक देवता, मुझे लगता है आरपीएससी का शायद ही कोई ऐसा एग्जाम हो जिसके सिलेबस में ये टॉपिक ना हो। ये टॉपिक सबसे पहले आता है और हर एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और आज जो हम गोगा जी के बारे में जानेंगे, ये मेरे सारे प्लस के नोट्स हैं जो मैं आप सबके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगी। और इसके साथ साथ लास्ट में गोगा नवमी के अवसर पर गोगा जी का आशीर्वाद लेके एक छोटी सी अनाउंसमेंट भी करूंगी आरएस प्रीलिम्स के स्टूडेंट्स के लिए, एंड I wish जो है हम उसको पूरा भी कर लेंगे। तो गोगा जी का जन्म जानते हैं। गोगा जी का जन्म जो है राजस्थान के चुरू जिले के ददरेवा जगह पर हुआ था। चुरू के ददरेवा जगह पर किसके आशीर्वाद से हुआ? गुरु गोरखनाथ जी के आशीर्वाद से हुआ। इनके पिताजी का नाम जेवर सिंह था और माता जी का नाम रानी बाछल था। तो गुरु गोरखनाथ जी ने इनको जो है गूगल फ्रूट जो फल होता है वो दिया था। उस फल के बाद जो है रानी बाछल के यहाँ पे गोगा जी का जो है जन्म हुआ था। इनकी वाइफ का नाम सुरियाल था और गोगा जी का जन्म जो है चौहान वंश के अंदर हुआ था। तो चौहान वंश के, चौहान डायनेस्टी के सक्सेसर जो है गोगा जी माने जाते हैं। इनके बाद हम जानते हैं गोगा जी के बारे में, पंचपीरों में से एक है, ये तो मैंने बता दिया। क्यों गोगा जी लोक देवता के रूप में फेमस हुए? इनकी जो है ब्रेवरी एक्ट्स की वजह से, जो पब्लिक वेलफेयर, जन कल्याण के लिए इन्होंने बहादुरी के कार्य किए, अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस किया। किस लिए? गायों को बचाने के लिए, गौ रक्षा के लिए, प्रोटेक्शन ऑफ काउज के लिए। उसके साथ साथ हमारे देश को जो फॉरेन अटैकर्स थे, बाहर से आक्रांता आते थे जैसे कि महमूद गजनवी, उसको उससे बचाने के लिए भी जो है गोगा जी ने अपनी लाइफ की बिल्कुल भी जो है चिंता नहीं की है। तो पूरा ब्रेवली लड़े हैं। उसके साथ साथ सेल्फलेस सेक्रीफाइस, ठीक है, बिना अपने स्वार्थ के देश के लिए पूरी जो इन्होंने सेवा की निष्काम भावना से, तो उसी वजह से गोगा जी आज फेमस है। किस रूप में? लोक देवता के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। गोगा जी जो है दूसरे नाम क्या है इनके? जाहर पीर, जिंदा पीर। जिंदा पीर की उपाधि खुद फॉरेन आक्रांता जो आया था हमारे देश के ऊपर अटैक करने, महमूद गजनवी ने इनको दी थी। महमूद गजनवी ने इनको क्या कहा था? जिंदा पीर कहा था। और गोगा जी के फॉलोअर्स हिंदू और मुस्लिम दोनों कम्युनिटी के हैं, दोनों कम्युनिटी के लोग जो हैं गोगा जी की पूजा करते हैं। गोगा जी को हम गुग्गा जी के नाम से भी जानते हैं, लॉर्ड ऑफ स्नेक्स के नाम से भी जाना जाता है। किसान जो है इनको सांपों के देवता के रूप से पूजते हैं कि इनकी पूजा करते हैं तो सांप के काटे हुए का इलाज हो जाता है, सर्पदंश से हम बच जाते हैं। इसके साथ साथ फार्मर्स जब भी हल जोतते हैं, खेतों के अंदर फसल बोते हैं, उस टाइम पे जो अपना हल होता है उस पर गोगा जी के नाम की राखी बांधते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, गोगा राखड़ी कहते हैं, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, गोगा राखड़ी के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ टर्म्स हैं जिसपे आपसे एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आज पूछे जा सकते हैं। People worship Goga ji to protect them from snake bite. Snake bite, सांप के काटने से बचाने के लिए गोगा जी की पूजा होती है। स्नेक से रिलेटेड हमारे यहाँ पर पंचपीर लोक देवता में कौन कौन से लोक देवता आते हैं? सांप से काटने से रिलेटेड गोगा जी आते हैं, तेजा जी आते हैं, अगर याद हो तो, है ना। उसके साथ साथ गोगा जी के थान कहाँ पर मिलते हैं? गोगा जी के थान मैंने बताया था आपको, पिछली बार भी हमने किया था, शमी ट्री जो खेजड़ी का वृक्ष है वहां पर गोगा जी के थान बनाए जाते हैं, इनकी पूजा की जाती है। और पिछले वीडियोस में हमने किया था कि शमी वृक्ष की पूजा और कौन सी लोक देवी के रूप में की जाती है, शीतला माता की पूजा भी जो है शमी वृक्ष पे की जाती है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए खेजड़ी का वृक्ष होगा और यहाँ पे ऐसे स्नेक की बनी हुई इमेजेस होंगी, इन्हें हम गोगा जी के थान कहते हैं, जिसपे जो है गोगा जी की पूजा की जाती है। इसके अलावा और हम जानते हैं गोगा जी के बारे में, हाँ, गोगा जी से रिलेटेड दो और टर्म्स हैं जहां पर इनका जन्म हुआ, यानी कि चुरू के ददरेवा में, उसको हम लोग शीर्ष मेड़ी के नाम से जानते हैं। जन्म बर्थ प्लेस को किस नाम से जानते हैं? शीर्ष मेड़ी के नाम से। और जहां पे इनका निर्वाण स्थान है, यानी कि जहां पे इन्होंने अपनी लाइफ को, अपनी जो बॉडी है, देह का त्याग किया था, उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? गोगा मेड़ी के नाम से, जिसे हम समाधि स्थल बोलते हैं। गोगा जी ने भी, गोगा जी ने भी जो है हनुमानगढ़ के नोहर के अंदर लाइव समाधि ली थी, बिल्कुल किसकी तरह, रामदेव जी ने भी, याद हो हमने पढ़ा था, तो उन्होंने भी लाइव समाधि ली थी और गोगा जी ने भी जो है लाइव समाधि ली थी हनुमानगढ़ के नोहर के अंदर। अगर आपको इनके बर्थ प्लेस और समाधि प्लेस याद करने में दिक्कत आ रही है तो मैं आपको एक छोटा सा निमोनिक बता देती हूँ। आपको याद करना है गोगा जी का गढ़ कहाँ है। गोगा जी का गढ़ है हनुमानगढ़ में, ठीक है। और गोगा जी का जो जन्म हुआ गोरखनाथ जी के आशीर्वाद से। गोरखनाथ जी किसके भक्त हैं? भोलेनाथ के, तो हर हर महादेव। तो हनुमानगढ़ के नौहर के अंदर गोगा जी का जन्म हुआ। और जब गोगा जी का जन्म हुआ, गोगा जी का जन्म हुआ तो आपको याद रखना है जितने भी चोर थे वो सब दुम दबा के भाग गए, तो उससे आपको याद इनका बर्थ प्लेस याद हो जाएगा, चुरू के ददरेवा के अंदर इनका जन्म हुआ है, ठीक है। गोगा जी का मेला जो है वो कब लगता है ये तो बताने की भी जरूरत नहीं है, गोगा नवमी को लगता है, भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की नवमी को जो है गोगा जी का मेला लगता है, ये तो हम सबको पता है, ठीक है।
इसके साथ साथ गोगा जी का एनिमल फेयर भी लगता है, पशु मेला भी लगता है, जो कि श्रावण की पूर्णिमा को शुरू होता है और भाद्रपद की पूर्णिमा तक लगता है। यानी कि अभी पूरे भाद्रपद में पूर्णिमा तक गोगा जी का पशु मेला जो है वो चलने वाला है। उसके साथ साथ गोगा जी का टेम्पल कहाँ पर है, अब गोगा जी से रिलेटेड हम तीसरा स्थान करने वाले हैं, याद रखिएगा। एक हमने चुरू में किया ददरेवा, दूसरा हमने हनुमानगढ़ में किया नोहर, और तीसरा हम अभी करने वाले हैं गोगा जी का दूसरा मंदिर कहाँ पे है, किलोरियों की ढानी में, जो कहाँ पे है, सांचौर में, जालोर के सांचौर में, और जिसे हम गोगा जी की ओल्डी के नाम से भी जानते हैं। जिसे हम किस नाम से जानते हैं, गोगा जी की ओल्डी के नाम से भी जानते हैं। देख रहे हो आप गुरु गोरखनाथ जी के भोलेनाथ अवतार आपको याद रखना है। जब हम गोगा जी की बात करें, तेजा जी की बात करें, तो भोलेनाथ जी अपने आप आ जाते हैं, ठीक है। तो इनके गुरु कौन थे, गुरु गोरखनाथ जी, ठीक है, जिन्होंने नाथ पंथ की जो है नाथ पंथ की स्थापना की थी, नाथ पंथ से रिलेटेड है गुरु गोरखनाथ जी। इनका तपस्या स्थल कहाँ पे है, तो ये एक और जगह आपको याद करनी है, गोगा मेड़ी के अंदर, नौलबगढ़ के अंदर। तो हम चौथा प्लेस गोगा जी से रिलेटेड याद कर रहे हैं। इनके तपस्या स्थल कहाँ पे है, गोगा मेड़ी में, कहाँ पे, नौलबगढ़ के अंदर है, ठीक है, याद कर लोगे। इनसे रिलेटेड सिंबल, जब आप गोगा जी की इमेज कहीं पर भी आप देखोगे, साथ में आपको भाला देखने को ही मिलेगा। देख रहे हो, स्पेयर या भाला। तो गोगा जी का सिंबल जो मेन माना जाता है वो स्पेयर, भाला, और दूसरा जो है स्नेक आपको जरूर देखने को मिलेगा, सांप को भी जो है माना जाता है। देख रहे हो गोगा जी के यहाँ पे स्नेक दिखाया हुआ है उनके गले में ऊपर, और यहाँ पे स्पेयर भाला जो है वो दिखाया गया है, क्योंकि हम गोगा जी को एज अ वॉरियर मानते हैं, महमूद गजनवी से लड़े थे, ठीक है, तो उनको हम एक बहुत बड़ा योद्धा जो है मानते हैं। इनके अगर व्हीकल के बारे में पूछा जाए, इनकी सवारी कौन सी है, तो गोगा जी को देखो आप, गोरखनाथ जी को देखो, भोलेनाथ को नीलकंठ महादेव कहते हैं, नीला कलर डायरेक्ट डायरेक्ट रिलेटेड है भोलेनाथ से। तो गोगा जी की जो व्हीकल, जो उनकी सवारी है जिसके ऊपर वो चलते थे, उसका नाम है नीली घोड़ी। आपको याद हो जाएगा, सारा ब्लू कलर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो गोगा जी के व्हीकल और माउंट का नाम क्या है, नीली घोड़ी, जिसे आप इंग्लिश में ब्लू मेयर भी बोल सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसके बाद और ये गोगा जी की पूरी इमेज, यहाँ पे आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर, आप ये इमेज भी याद रख लो तो इनके तीन सिंबल्स तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे, नीली घोड़ी, ब्लू मेयर, स्पीयर यानी कि भाला, और तीसरा जो है स्नेक, ठीक है। अच्छा, और देखते हैं इनकी जो है पूजा वॉरियर के रूप में, योद्धा के रूप में होती है। भाला जो है इनको मिलेगा ही मिलेगा आपको जब भी इनकी इमेज कहीं पे भी देखोगे। इनका जब मेला लगता है तो प्रसाद में क्या-क्या ऑफर किया जाता है, देखिए, खीर, लापसी, चूरमा, वर्मीसिली, ये सब आप सबने भी सेवियां बनाई होंगी और वो जो गोगा लेकर आए होंगे, एक छड़ी भी इनके पास हमेशा आपको मिलेगी। गोगा जी के जो भोपाल होते हैं, जो फॉलोअर्स होते हैं, वो हमेशा अपने पास एक बड़ा सा जो है वो छड़ी जो है जरूर रखते हैं, ठीक है। इनकी पूजा सिर्फ Rajasthan में नहीं, हमारे नेबरिंग स्टेट्स में भी होती है। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बहुत सारी जगह पर होती है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गोगा जी से रिलेटेड जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, जब गोगा जी के बारे में बताया जाता है तो उनके जो फॉलोअर्स हैं वो कौन कौन से वाद्य यंत्र बजाते हैं, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। माठ वाद्य यंत्र बजाया जाता है, डेरू बजाया जाता है और कांसी का कचोला। तो ये तीन वाद्य यंत्र आपको याद रखने हैं, माठ, डेरू, ठीक है। डेरू आप डमरू से याद कर लो, भोलेनाथ का डमरू होता है, डमरू से जैसा जैसा आपको याद कर लेना है, डेरू और कांसी का कचोला, ठीक है। और सेक्युलर लोक देवता के रूप में फेमस क्यों है, मैंने पहले ही बताया, मुस्लिम और हिंदू कम्युनिटी के लोग दोनों ही गोगा जी की जो है वो पूजा करते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा बताना जरूर है। छोटी सी अनाउंसमेंट मैं आपको कर देती हूँ, आज 50 डेज क्रैश कोर्स का जो हमारा टेंथ पार्ट है, जो हमारा टेंथ पार्ट है आरटीआई के ऊपर, वो कल आएगा। इस पे आपको थ्योरी और क्वेश्चंस दोनों देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ नेक्स्ट अनाउंसमेंट मैं आपको बता देती हूँ, ये मेरा प्रोफाइल आप देख लीजिएगा। स्केड्यूल मेरा कल से, कल सुबह आठ बजे से दर्पण टेस्ट सीरीज हम लोग शुरू करने वाले हैं Rajasthan Art & Culture की। कल का टॉपिक भी शुरुआत हम लोक देवता लोक देवियों से ही कर रहे हैं, तो इसी टॉपिक पर आप लोगों का टेस्ट होगा। टेस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, टेलीग्राम पे भी मिलेगा, तो आप ज्वाइन करना ना भूलिएगा। अनलॉक कोड अगर आपसे मांगे तो MRP10 code आप लगा लीजिएगा, ठीक है। उसके साथ साथ क्रैश कोर्स रात को आठ बजे हमारा चल ही रहा है, ठीक है। बीच में ये तो कल जन्माष्टमी थी तो हमने स्पेशल वीडियो बनाया, आज गोगा नवमी है तो उसके अंदर भी, पर फिर भी हम पढ़ाई साथ साथ कर ही रहे हैं। और प्लस पे कल से राजस्थान इकोनॉमी स्टार्ट हो रहा है, जिसमें मैं राजस्थान इकोनॉमिक सर्वे आपको कराऊंगी। चार से साढ़े पांच बजे तक हमारी क्लास होगी। इसके साथ साथ जो मैंने प्लान किया है, नई चीज मैं आपको बता रही थी, आरएस प्रीलिम्स के एस्पिरेंट्स के लिए, इंग्लिश मीडियम के स्पेशली एस्पिरेंट्स के लिए साइंस जो है मैं सोच रही हूँ हम लोगों को स्टार्ट कर लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी रिकमेंडेशन आ रही थी आरएस प्रीलिम्स में बच्चों ने अभी तक शायद से साइंस नहीं पढ़ा है, तो ये स्पेशली और स्पेशली सिर्फ आप एमआरपीएंस के लिए है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये जो है, अरे एक सेकेंड रुकेगा, एक सेकेंड, हाँ, रात को नौ बजे ये लगेगी क्लास कहाँ पे, ये यूट्यूब पे नहीं होगी, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे होगी। इस क्लास को स्केड्यूल करते ही इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं फिर से भी अनाउंसमेंट कर दूंगी। और आपको ये प्लान कैसा लगा मुझे बताइएगा। स्टार्ट हम कर रहे हैं थर्ड सितंबर से, फिर डेली करनी है, ऑल्टरनेट करनी है, वो उसके अकॉर्डिंग बाद में हम लोग तय कर देंगे और जैसा भी होगा मैं आपको बताऊंगी ज़रूर। तो ये अनाउंसमेंट कैसी लगी आप लोग मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। और कल सुबह आर्ट एंड कल्चर में आना ना भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। नीचे वीडियो में अपने कॉमेंट्स भी लिखना मत भूलिएगा, ठीक है। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम और गोगा नवमी की बहुत सारी बधाई हैं। Thank you.